को रख सके क्योंकि हमने समय सीमा दी हुई है उस समय सीमा से पहले हमें इस मामले को इस कारेकरम को खत्म करना है मैं अब इसी साथ हेमन सुरेंजी जारखंड के मुख्यमंत्री जो थे उनकी पत्नी कलपना सुरेंजी को आमंत्रित करूँगा वो मंच पे आए और अपनी बात स हेमन जी जेल में हैं तो आप लोगों की जिम्मेदारी है कि इतनी तालियां बजें कि हेमन सुरेंजी को जेल में आपकी तालियों की आवाज सुनाई दे बहुत-बहुत धन्यवाद जोहार आज इस मन से मैं भारत की 50 पीसदी महिला अबादी एवब 9 पीसदी आदिवासी समाज के आवाज के रूप में आप सभी के समक्ष खड़ी हूँ आज अपनी बात कहने है कि पूर्व मैं बाबा तिलका माजी विरसा मुंडा सिद्युकानों फूलों जानों खंडा भील जैसे वीर विरांगनाओं को नमन करती हो हम आदिवासियों की कहानी लंबे संगर्शों एवं कुर्बानियों की कहानी है और हमें अपने महापुर्शों एवं विरांगनाओं पर गर्व है क्योंकि हमारी इतिहास आदिवासियों इतिहास स्थावियों के प्रतिशोद संगर्श की आग से तपा हुआ खून से लिखा हुआ इतिहास है जिसे हमें सारे आदिवासियों पर गर्व है आज इस मंच पर मंचा सीन आदर निया सभी अभी अमाने निया गण को और खास कर हमारे साथ यह आप आदिवासियों के नेता कारेकरता गण खास करके सुनीता मैम जी को और यहां उम्रा ये जन सेलाब आप सभी को हूँ जोहार है आज ये उम्रा एतिहासिक इस मैदान में सेलाब इस बात की गवाही दे रहा है कि लोग तंत्र को खत्म करने के लिए जिस तरीके से तानाशा ताकतों ने अपना कदम बढ़ाया है उसको अंद करने के लिए ये संकल्ब सभा यहां पे अमंत्रित हुई है जिसमें आप सभी जन भारत के हर एक देश हर एक प्राम से आय हुए हैं आप सभी को बहुत बहुत शुकरिया बहुत बहुत बढ़ाई कि आपने हमारी ताकत को इंडिया गटबंदन की ताकत को बढ़ाया है आपके यहां उपस्तित होने से हम सब मंचा सीन जितने पाटी के कारी करता है पाटी के वानिय गण है सभी को ताकत मिलती है क्योंकि हमारी ताकत आप सब यहां भारत की 140 करोड की जनता है जिनका बहुमत जिनका सिम्मत जिनका ताकत हम सभी को मिला है आज भारत में बाबा साहिब जी के सम्विधान के प्राप्त जितनी भी ग्यारंटियां है उन सभी को NDA सरकार के द्वारा उसे नश्च किया जा रहा है इनकी ग्यारंटियों की ग्यारंटि गौन लेगा जिनोंने एक एक करके हमारे सम्विधानिक संस्थाओं के सम्विधानिक मूलियों को तहस्नहस किया है जिस धंग से आज बेरोजगारी चरम सीमा पर है, जिस धंग से आज महटाई सातवे आस्वान पर है, जिस धंग से पूरे देश में नफरत की आगफएलाई जा रही है, जिस ज़ंग से हर एक जाती हर एक वर्ग के अधिकारों की रक्षा के लिए भी यहां कोई नहीं खड़ा हुआ है क्या कोई भी इस देश में बड़ा नेता हो जाए वह सबसे बड़ा नहीं होता है आज भारत की जनता सबसे बड़ी है अगर कोई दल बहुत अपने आपको शक और ताकतवर नहीं हो तक्ति है आपकी एक उंगली इस उंगली का इस्तिमाल करिएगा आने वाले आगामी चुनावों में इस उंगली से हमारे गडबंधन इंडिया गडबंधन के लोगों को मजबूती दीजेगा क्योंकि अगर आपको अपना देश बचाना है आपको अपन इस वोट का चुनाव सही धंग से करना होगा आज 31 मार्च है दो महीने पहले इसी दिन 31 जन्वरी को हेमन जी को जेल में डाला गया दो महीने से जेल में है अरविंद केजरिवाल जी पिछले 10 दिनों से जेल में है आज तक आरोप सावित नहीं कर पाए है कि किस लिए इतने दिनों तक उन्हें रखा गया है आप जनता जनार्दन है आप महा अदालत है आप से जाधा ताकतवर कोई नहीं हो सकता है तो आप अपनी मजबूती को अपने ताकत को साने वाले सब समय में दिखा देना है कि पीछे बैठी यहां इंडिया गट बंधन को इतना मजबूत क कीजिएगा कि आपने सामने खड़ी ताना ताकत को यहां से उखाड फेटना है और मेरा यहीं कहना है यह बूमी यह मैदान की मिट्टी राम जी की राम लीला की कहानी बताती है हम सभी को यह याद रखना है कि श्री राम भगवान जी ने अपने युद्ध करते समय में भी नीती नियमों और आदर्शों का पालन किया था और जिस तरीगे से उन्होंने शक्तिशाली होते हुए भी हमेशा धैर एवं शहनशीलता दिखाई है और जिस तरीगे से उन्होंने ज्यानी होते हुए भी ज्यान पाने की तत्परता दिखाई थी और जिस तरीके से युद में अपने प्रतितंद्यों को हरा करके भी उन्हें सम्मान के द्रिष्टी से देखा था, आज हमें सब को बगवान श्री राम जी के आदर्शों को सच्छे धंग से समझने की जरूरत है, आने वाले दिनों में आप सभी का मजबूती, आप सभी का ग इन चाहूंगी, जरकंड छुकेगा नहीं, इंडिया यूज फेंडिया रुकेगा नहीं, मैं अपनी बाटों को इस जोज के साथ यह कहना चाहूंगी जय हिन जय हिन, जय हिन चोहार साथियों बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा मैं कलपना सुरेन जी का और इसी श्रिंखला में मैं आपको बताना चाहता हूँ कि बंच पे राज्यसभास सांसद संजे सिंग जी की पतनी अनिता संजे सिंग जी भी हैं और सतेंद्र जैन साहब की पतनी पूनम जी भी यहां पे है मनीश शिशोद्य जी की पतनी क्योंकि स्वास्ते ठीक नहीं रहता इसलिए वो यह आज यहां पे स्टेज पे नहीं आई है मगर उनकी ब्लेसिंग्स आज हम सब के साथ इस इंडिया गटबंदन के साथ यहां पे मौजूद हैं अब मैं निवेदन करूँगा तेजस्वी यादव जी से कि वे आपके बीच में आएं और अपनी बात रखें दिल्ली के इतिहासिक मैदान राम लीला मैदान में आयोजित